हलो दोस्तो स्वागत है आपका इडूटेरिया चनल पे बिहार दरोगा एसाइमेंस 2020 की टेस्सीरीज में मैं आप सभी दोस्तों का स्वाइद करता हूँ यह हमारा टेस्ट नमबर 7 है इससे पहले 6 टेस्ट प्रोवाइड किया जा चुका है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है साथ ही साथ इस टेस्सीरीज का जो पीडियेफ लिंक है वो नीचे टेलिग्राम गुरूप में प्रोवाइड किया जा रहा है जहां से आप उसे डाउनलोड करके घर पर इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं तो चलिए आईए शुरुआत करते हैं पहला कोश्चन मैच सेक्षन से है जिसमें है रूट अंडर 86.49 प्लस रूट अंडर 5 प्लस के स्कॉयर एक्वल टू 12.3 के का वैलू क्या हो ताकि या 12.3 के एक्वल हो जाए फ़हले इसको सॉल करिएगा 86.49 या 9.3 का हॉल स्कॉयर है उसके बाद इसको सॉल करके 9.3 इज़र घटाईएगा तो के का वैलू आपको प्राप्त होगा 2 तो आप उप्सन देखिएगा कि इन में से कोई नहीं बिलकुल सही है आगे बढ़ते हैं दो संख्याओ का अंतर 12 24 तथा उनका मौसा यानि HCF 12 है तो इस परकार संख्या के कितने जोड़े संभव है जोड़े कितने हैं जो की संभव है तो पहले मान लिजिए कि पहली संख् 24 तो इतने कितने संख्या है जिसको घnt नहीं कर तक चांट नहीं करते हैं जैसे 4 और 2 का मौसर वापस निकाला जा सकता है तो इसमें क्या हो सकता है कि यह मौसर का जो मान है वो 12 से बरके कितना हो जाए 24 हो जाता है इसलिए इसमें उन संख्याओं को नहीं जोड़े जाता है जिसका मौसर दुआरा निकाला जा सकता है तो यहाँ पर जो जोड़ों की संख्या होगी वह होगी अनन्त आगे बढ़ते हैं सोनी और मोनी की वर्तवान आयू में साथ वर्स का अंतर है यदि मोनी की आयू सोनी की आयू की दो त्याई है तो मोनी की आयू M equal to two third of S ऐसे कर समझ लिजिए तो आप अगर देखिएगा ये third को इदर cross multiply कर दिएगा तो three M equal to हो गया two S, M का value two और S का value three होगा alternate समझ ये opposite तो कहा जा रहा है कि दोनों में अंतर है A साथ वर्स का तो यहां पे है तीन और यहां पे दो तो दोनों में अंतर आपको प्राप्ट होगा one और उसने कहा कि seven है तो one equal to seven तो सोनी का value पूशी जा रही है तो सोनी का value three के बरावर है तो three equal to twenty one इस पर कार option number C बिलकुल सही है आगे बढ़ते है question number four किसी पूजी के साथ A, B, C ने साज़दार है जिसने की एक वेपार्ट सुरू किया A ने 10,000 रुपे लगा है एक हजार का total लाव हुआ जिसमें A को 500 रुपया मिला, B को 300 मिला और C को कुछ लाव मिला होगा तो total अगर एक हजार का लाव है जिसमें A को 500 मिलता है, B को 300 मिलता है तो जरूरी है कि C को 200 मिला होगा C को 200 रुपया का लाव मिला है तो भईया इसको पूजी कितना है तो पूजी कैसे लगाएंगे यदि A ने 10,000 लगाएं और उसे 500 मिला यानि उसका 500 कितने के बराबर हो गए 10,000 के क्यूं होते है ऐसा क्यूंकि लगाएंगे पूजी के अनुपात में ही लाव का अनुपात होता है तो 500 इकॉल टू 10,000 तो 200 इकॉल टू अगर आप निकालिएगा तो पढ़िएगा कि वो होगा 4,000 तो आप्सन नमबर A बिलकुल सही है क्यूंशन नमर फाइव है कि नीलम अपनी आए का 20% मकान के किराय पर तथा सेस का 70% घरलू मदो पर खर्च करता है यदि वह 3600 रुपया बचा लेता है तो उसकी कूल आए कितनी है मान लेजिए कि उसकी आए टोटल 100 रुपय उसमें से उसने 20% मकान पर खर्च कर दिया बचा 80 रुपय अब उस 80 का उसने 70% खर्च कर दिया इस 80 का उसने 70 खर्च कर दिया है इसका मतलब उसने इसका 30 बचा लिया होगा इस 80 का 30 परशन बचाया यानि कि उसने 24 रुपय बचाया है तो वो 24 बराबर होगा 3600 के पूछा जा रहा है तो उसकी cool आया क्या है तो 100 अगर आप निकालिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि उसकी cool आया है 15,000 रुपे option number B बिलकुल सही है question number 6 की तब बढ़ते हैं 6 है Mohan ने 5,000,000 रुपे में एक plot खरिदा plot का आधा 10% लाप पर और 6 आधा जो उसने 15% लाप पर बेचा तो उसे कितने परतिसत का लाप हुआ तो मालने जी एक plot है जिसमें कि उसने आधा 10% लाप पर बेचा है और दूसरा वाला जो है उसे 15% के लाप पर बेचा है तो 200 plot ले लिए टोटल कि वही 200 अगर plot है तो उसमें amount लिका लिए और ये टोटल 200 का कितना परसेंट है ये पता कर लिए तो आप पहिएगा कि option number B बिल्कुल सही है आगे बढ़ते है यदि कोई धंडासी 25 वर्सों में तीगुनी हो जाती है तो ब्याज किदर क्या होगी कोई धंडासी 25 वर्सों में तीगुनी हो जाती है तो जितनी गुनी हो जाएगी उसमें से एक माइनस कर दीजिए यानि दो निकाल लिए दो गुने 100 करिए डिवाइड़ वाई जितना वर्स है वो कर दीजिए तो आप काटिएगा solve करिएगा तो पहिएगा कि option number A बिल्कुल सही है P, R, T, Y, 100 पर भी solve कर सकते हैं उसी पर कर सकते हैं जैसे कि इसमें इसा ही जो होगा वो तीन गुना जो उसको amount बिल रहा है उसमें दो बेयाज होगा 2P और ये P से P cancel out हो जाएगा R आपको ग्याद करना है T 25 दिया हुआ है बस solve कर लिजए और 15 दिन में बना सकते हैं तो दोनों एक साथ काम करें तो सब्ता समाप्त करने के लिए B काम कितने दिन पहले छोड़ दे ताकि टोटल 8 दिन में दिवार बन जाए तो मान लिजिए कि दोनों ने मिलकर 8 दिन काम किया पहले दोनों का Epsancy निका लिए A 10 दिन में करता है और B जो है 15 दिन में करता है टोटल 30 काम हुआ और इस किपसंसी होगे 3 और 2 और ये 3 एक दिन में काम करेगा और ये 2 काम करेगा तो दोनों मिलकर एक दिन में 5 काम करते हैं 8 दिन काम करेंगे टोटल तो इसका मतलब है कि 8 दिनों में उसनों ने 40 काम किया और काम टोटल 30 है तो 10 काम वैसे काम है जो एक्स्ट्रा आपने करवाया है वो 10 काम B ने नहीं किया भलकि आपने उसे जवरस्ती करवाया तो B जे 10 काम करेगा वो टोटल 5 दिनों करेगा क्यों क्योंकि भी कीपसिंसी 2 है तो 5 दिन उसने काम नहीं किया फिर भी आपने उसे 10 काम जोड़ करके 30 को 40 कर दिया था तो इस पर कार option D बिलकुल सही है आगे बढ़ते है question number 9 10 theta equal to 1 by root 3 है तो cos theta का मान get करें आप जानते होंगे 10 30 degree का मान होता है 1 by root 3 तो cos 30 degree का आप में value होता है root 3 by 2 अगला है चित्र में O किंद्र है और AOB 90 degree है AOB 90 degree है यह 90 है और AOC 110 है तो यह 90 और 110 total हो गए 200 तो BOC हो गया 160 तो BAC का मान गयत करते है तो किंद्र पर जो बना कून होता है वो पड़िधी पर बनाए गया कून का दूना होता है तो किंद्र पर है 160 तो पड़िधी पर जो कून बनेगा वो होगा 80 तो option C बिलकुल सही है अगला प्रशन है उस संख्या युग्म का चैन किजिए जिसमें दो संख्या उस तरह संबंदित है जैसे दिये गए युग्म में है तो युग्म में जो संख्या संबंदित है वो चेक करिए पहले कि 2 और 8 को जोड़ने पर 10 आता है और इसी 28 में 10 जोड़ दिया गया है ताकि वो 38 आजाए यानि इन दोनों को एड़ को उस संख्या में जोड़ दिया गया है तो उप्सन C में देखिए 63 में फिर 6 और 3 को एड़ करके जोड़ दिया गया है ताकि ये 72 आ जाए तो उप्सन C बिल्कुल सही है अगर आप रस्ट है निमलिखित समय करनों को सही रूप से हल करने के लिए किन दो चिनों को आपस में बदलना चाहिए इसमें कौन से दो चिन है जिसों आपस में बदल दिया जाए ताकि वो 13 के एक्वल हो जाए तो इस प्रस्ट में आप देखिएगा कि यदि माइनस और डिवाइड को आपस में बदल दिया जाए तो इसका answer 13 आ जाता है आगे बढ़ता है question number 13 एक ही पास से कि अलग-अलग इस्तितिया दर्साई गई है तो एक के विप्रित कौन सा है आप देखिए कि इसमें 5 common है दोनों में यदि आप इसके left से चलिएगा इसमें भी left से देखिएगा फ़र इसके left में पहली बार आता है one तो one के opposite में क्या हो गया अगले वाला बढ़ेंगे तो अगले वाला इसमें मिलेगा three और इसमें मिलेगा six इस परकार three का opposite होगा six one का opposite होगा four और जो बाकी बच गया वो एक दूसरे का opposite होगे वो होगा two और five संख्या के उस समुच्चे का चैन कीजिए जो निमली खित समुच्चे के समान है इन में जो रिलेशन है वो रिलेशन अगला किस्मे होगा तो यहां देखिए चार का स्कुएर 16 प्लस 3 कितना हो गया? 19 यानि फर्स्ट वाले के स्कुएर को सकेंड वाले में एड़ करके तीसरी संख्या लिखी गई है तो आप्सन नमबर भी देखिए 6 के स्कुएर 36 पलस 4 वो हो गया इक्वल टू 40 तो आप्सन भी बिल्कुल सही है आगे बढ़ते हैं उस वेन आरेक का चैन कीजिए जो नमलिकित स्रीनियों के बीच सही समंध को दर्साता है तीन नाम दिये गए विद्यार्थी, खिलारी और दर्सक इसको वेन डाइगरम के माद्यम से दर्साना है तो विद्यार्थी, खिलारी भी हो सकता है खिलाडी दर्सक भी हो सकता है और विद्यार्थी भी दर्सक हो सकता है इस पर क्या आप्शन सी बिलकुल सही है अब प्रशन है यदि किसी कुट भासा में T I J E R को S U H J F H D F Q S लिखा जाता है तो उसी भासा में इसे किसी की सरूप में लिखा जाएगा तो T I J E R को इस रूप में लिखा गया है तो आप देखिए कि T से जस्ट आगे वाले और पहले वाले वार्ड को लिखा गया है तो उसी पर अब देखिएगा कि किस से पहले वाला वार्ड G है और उसे बाद वाला H है आई है तो वो वार्ड है H एट से पहले आता है जी उससे बाद आता है आई तो इस परकर आप देखिएगा कि अप्शन भी बिल्कुल सही है क्योंकि यह होर्स को ही इस रूप में लिखा गया है आगे बढ़ते हैं अगले कोशन की तरफ अगला कोशन है दीगा अकृति बनाने के लिए आवस्यक सीधी रिखाओं कि यह नियुन्तम संख्या ग्याद किजिए इस आकृति को बनाने के लिए नियुन्तम कितने डंडो की आप सकता होगी यह से एक हो गया यह बड़ा वला दो हो गया यह बड़ा वला तीन है यह चार है यह पांच है यह छे है यह साथ है यह आठ है यह नौ है यह दस ग्यारा बारा और एक तेरा टोटल आपको तेरा ड बोलता हूँ तो इस परकार की आकरती आपको प्राप्त होगी इसमें जो ऑप्शन नमबर सी देख रहे हैं वो बिलकुल सही है एक बड़ते हैं एक पड़िवार में छो सदसे हैं A B C D E और F A और B विवाई जोड़े हैं A पूरुस सदसे हैं D C का एक मातर पुत्र है और जो A का भाई यह है E D की बहन है B F की पुत्रवदू है जिससे पती की मिर्टिव हो चुकी है E C से किस परकार समधित है इस कोश्चन को आप फैमिली ट्री के रूप में देखिएगा बनाके पुजल के रूप में तो आप आएगा कि इसका एंसर होगा अपसन नमबर B B T आएगा बढ़ते हैं कोश्चन नमब 20 की तरफ कोश्चन नमब 20 है किस समय चार से पांच बज़े के बीच घड़े की मिनट और घंटे की सुई एक दूसरे के परित होगी साम के चार और पांच के बीच में चार बज़ कर चौबन पुर्णांग 6 बटाए 11 मिनट पर घड़े की जो घंटे की सुई है और मिनट की सुई एक दूसरे के अपोजिट होती है आएगा बढ़ते हैं सबसे प्राचीनतम पुरान कौन सा है पुरानों की संख्या 18 है जिसके रचनाकार के रूप में और उसके रचैता के रूप में लोम हर्स एवव उद्गर सरवा को जना जाता है सबसे जो पुराना पुरान है वो है मत अस्ते पुरान आएव अरते हैं डाइनोसियस कौन था तो डाइनोसियस जो था वो मिस्र के नरेस राजा टॉलमी फिलाडेलफर्स का राजदूत था जो असोक के दरवार में आया था तो आप्सन B बिल्कुल सही है कि मिसर के राजा टॉलमी फिलाडिलफस के राजदूत के रूप में वह असोक के दरवार में आया था तेश नंबर कोश्चन है कि असोक का सारे कुनाक जो कंधार में स्थित है वो किस लिपी में लिखा गया है असोक ने अपनी जो सिला लेख है और अब लेख है उस पर चार भासाओं का प्रयोग किया है ब्रामनी, खरोष्टी, ग्रीक और अर्माईक भारतीय महादेश जो भारत का छेत था उसमें ब्रामनी रूप लिपी भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी करने वाले कौन थे अब जानते होंगे कि सबसे पहले हिंदी उनानी आये थे जब विदेशी आकरमन होता है था उसके बाद आया था सक, फिर आया थे पर्थियन और फिर आया थे कुशान हिंद्य उन्य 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 कुसानों ने जारी किये थे आगे बढ़ते हैं तारीखे यामनी पुस्तक के लेखक कौन है तारीखे यामनी एवं किताबे यामनी इस पुस्तक के लेखक है उत्वी मुहमद गजनवी के दरवार में चार विद्वान रहते थे उन चारों का नाम इसमें दिया गया है अलबरुनी, उत्बी, फारुखी और फिर्दोसी ये चारों विद्वान जो थे वो मुहमद गजनवी के दर्वार में थे उत्बी के दोरा जो किताब लिखी गई थी वो थी तारीक यामनी या किताब यामनी अलबरुनीन लिखा है तहकीके हिंद या किताबूले हिंद फिर्दोसी के दोरा जो लिखी गई पुस्तक है वो है साहनामा साहनामा फिर्दोसी के दोरा लिखी गई है जिसे अफगानिस्तान का महावारत कहा जाते है अगर बढ़ते हैं अड़ाई दिन का जोपरा किसके द्वारा बनवाया गया था तो अड़ाई दिन का जो जोपरा है वो गुलाम वन्स के संस्थापक कुतुब दिन एवक के द्वारा बनवाया गया था प्राडम में जो अजमेर में एक संस्कृत महावी देले बनाये गया था जिसे तुड़वा करके कुतुब दिन एवक ने एक मस्जिद बनवाया जिसका नाम था राई दिन का जोपड़ा कुतुब दिन एवक के द्वारा निर्मित कई ऐसी असलाकृतिया है जो की औरत्वान में विद्वान है जैसे कुवत उलि इसलाम मस्जिद जो दिली में है एवं कुतुब मिनार की नीव भी कुतुब दिन एवक नहीं रखी थी आगे बढ़ते हैं कस्मीर का औरंग जेव की उपाधी किसे दी गई है कस्मीर का औरंग जेव की उपाधी है वो सिकंदर सा को दी गई है 1398 इसली में सिकंदर सा कस्मीर का सासक बनता है उस समय ही तैमूर का भारत पर आक बन होता है सिकंदर सा को कस्मीर का औरंग जेव कहा जाता है वहीं जैनुवल आपदीन को कस्मीर का अकबर कहा जाता है कस्मीर का अकबर जैनुवल आपदीन और कस्मीर का औरंग जेव सिकंदर सा आगे बढ़ते हैं किस संदी ने साहू की महराज की अधिनता सांभाजी दूतिये ने स्विकार कर ली तो किस संदी में तो 1731 इस्वी में हुए वार्ना की संदी में साहू जी महराज की अधिनता सांभाजी दूतिये ने स्विकार कर ली थी आगे बढ़ते हैं मदरास की संधी कब हुई पर्थम आंगल मैसूर यूद की समाप्ती मदरास के संधी के साथ हुआ था तोटल चार आंगल मैसूर यूद हुए थे जिसमें मैसूर एवं ब्रिटिस के बद्ध हुआ था तो हैदर अली की नेतितों के में पर्थम आंगल जोगत था वह स्रीरंग पत्नम की संधी के साथ समाप्थ हुआ था चतुर्थ आंगल मैसुर युद में टीपू सुल्तान की मिर्ट्य हो जाती है तो उसके बाद संधी नहीं होती है आगे बढ़ते हैं कोश्चन सिंधी राजवन्स सिंधिया कब राजय में सामिल हुआ तो वेलेजली की जो सायक संधी है 1799 में सही शुरू आ जाती है 1799 में सबसे पहले हैदराबाद निजाम जो था उसने सायक संधी को स्विकार कर लिया उसके बाद जस्ट अगले वर्ष 1799 में मैसूर ने इसकी अधिनता स्विकार कर ली थी और सिंधियों ने सबसे अंत में 1804 में जाकर के वेलेजली की संधी को स्विकार रहा था वेलेजली की संधी को 1801 में ही अवद ने और 1801 में ही पेशवाओने स्विकार कर लिया था आगे बढ़ते हैं कोशन नमर 31 कोशन नमर 31 है कि इलबर्ट विल विवा इसमें कहा गया था कि भारतिय न्या अधिसों को यूरोपयों का मुकदवा सुनेटू में आजादी दिया जाएगा तो भारतिय न्याधिस यूरोपयों का मुकदवा सुन सकेंगे यह था इलबर्ट विल विल्वार्द जो की 1883 इस्वी में लॉर्ड रिपन के काल में हुआ यह बिल लॉर्ड डिपर्न मनवाना चाहता था लेकिन बिटिस जो संस्था थी उसने इस बिल को पास नहीं किया जिस कारण 1884 इस्वी में लॉर्ड डिपर्न ने इस्तिफाद दे दिया आगे बढ़ते हैं एनी बेसेंट निम्न में से किस संस्था का कारेभार भारत में संभाला तो 1875 इस्वी में थियोसोफिकल सोसाइटी की अस्थापना नियू यॉर्क में की गई थी एच पी बाल्ट वर्स की एवन कर्नल अलकाट के द्वारा उसी के जो एक संस्था है जो कि भारत में थी थियोसोफिकल सोसाइटी की जिसका नित्य द्व एनी बेसेंट ने किया था तो तो थियोसोफिकल सोसाइटी की जो संस्था का कारेभार भारत में एनी बेसेंट से ने समाला था अगे बढ़ते हैं पुस्तक SS on Indian Economy कि किसके द्वारा लिखी गई है तो पुस्तक जो है S.S. on Indian Economy के लेखक है M.G. रेनाडे M.G. रेनाडे के द्वारा लिखी गए पुस्तक का नाम है S.S. on Indian Economy आगे बढ़ते हैं 1857 की करांटी के दौरान दिली में हुए विद्रो को किस ने दबाया 1857 की करांटी में विविन राजाओं के नेतेतु में विद्रो हुए थे दिली में जो विद्रो हुए था वो मुगल वन्स के अंतिम सासक बहादूर साजफर के द्वारा किया गया था उनके सेनापती बख्त खाने इसका नेतेतु किया था जिसे निकोलसन एवं हर्टसन के द्वारा दबाया गया था तो यहां पर हर्टसन आप्सन नहीं दिया हुए है इस परकार आप्सन डी बिल्कुल सही है आगे बढ़ते है कोश्चन नमर 35 अहमदाबाद मिल मजदूर अंदोलन में विवाद को सुझाने के लिए गांदी जी ने सत्यागर रखिया यह किस कारण हुआ था तो अमदाबाद मिल मजदूरों में बोनस को लेकर के एक विवाद हुआ जितना काम कराया जाता था उसके बदले में जो बोनस है वो नहीं दिया जाता था इसके लिए यह विवाद हुआ था तो पलेग बोनस विवाद के कारण ही अम्दाबाद मेल मज़ूरों ने हर्ताल कर दिया था 1918 इस्वी में आगे भरते हैं सुरेदनात बनरजी द्वारा निम्न में से कौन सी सस्थाफ अस्थाफित की गई थी इंडियन अस्थाफित की अस्थाफना सुरेदनात बनरजी के द्वारा 1876 में की गई थी तो इंडियन अस्थाफित का पड़ियोग सरवपर्थम किस वेद में हुआ था तो गोतर सब्द का जो पड़ियोग है वो सबसे पहले अथर सुरिनी की वेद में हुआ था प्रिग वेद में सबसे पहले गोतर सब्सका उलेक मिलता है भाबरु अबलेक किस राज में अस्थापित है तो राजा असोक के द्वारा कई अबलेकों को लिखवाया गया है जिसमें एक है भाबरु अबलेक या अबलेक राजस्थान में इस अबलेक में असोक को राजा कि राजा के रूप में संबोधित किया गया है आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन है कोशन नमर 39 क्रेश सक्ति की छमता के अधार पर निम्द में से किस देश की अर्थवस्ता विश्व में पहला अस्थान है तो क्रेश सक्ति की छमता के अनुशार पर विश्व में पहला अस् और भारत का तीसरा अस्थान है ओर जापान का छोथा अस्थान है जो करम दिया हुआ है इसमें option के साथ बिलगल सही है कि पहले अस्थान पर चीन है दूसरे हैं उसे हैं और तीसरे अस्थान पर भारत है आगे बढ़ते हैं question No.40 किस पंच वर्षी योजना में मानव संसाधन के विकास को सरवच प्रात्मिक्ता दी गई थी तो आठवी पंच वर्षी योजना जो वर्ष 92 से 97 के लिए चलाई गई थी उसमें मानव संसाधन के विकास को सरवच प्रात्मिक्ता प्रणान की गई थी जब कोई देश अपनी मुद्रा का अवमुलियन करता है तो मुद्रा की अवमुलियन सेतात पर है किसी देश की मुद्रा का अन्य देशों की मुद्रा के तुलना में उसके वैलियो में कमी करना। भारत में अभी तक तीन बार मुद्रा काव मुलिन किया गया है और 1949 में, 1966 में और 1991 में जिसका मूल लुदेश होता है कि वाहर से आने वाली वस्तुओं को भारत में महगा करना और अपने वस्तुओं को विदेशों में निरयात का सस्ता करना ताकि निरयात बढ़ सके तो निर्यात को सस्ता करने के लिए और आयात को महंगा करने के लिए मुंद्रा का उमूलिन किये जाता है तो इस पर कार पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन सही नहीं है तो कथन दो और कथन तीन सही नहीं है तो इस option को देखिए option B बिलकुल सही है अगे बढ़ते हैं अगरा प्रस्ण है question number 42 भारती रिज़र बेंक द्वारा बेंक दर में कम वर्धी कर निम्ड में से क्या प्रभा होगा तो बेंक दर में यदि भारती रिज़र बेंक वर्धी करता है तो इसका मूल उदेश होता है कि बजार में जो रुपे की तरलता है रुपे की मात्रा है उसको कम करना तो मुद्दा के जो आप उर्टी बजार में है उसके उसमें कमी आएगी और बैंकों का जो साख सेजन है उसकी चमता में क्या होगा इसमें भी वड़ी आएगी तो option आप दिखेगा कि option B बिलकुल सही ह आगे बाढ़ते हैं Question number 43 विश्व आर्थिक परिदिस रिपोर्ट ने में इसे कि संस्था के दोरा जारी किया जाता है दो रिपोर्ट है एक है विश्व आर्थिक परिदिस रिपोर्ट और दूसरा वैस्विक वीतिय स्थीरता रिपोर्ट ये दोनों ही IMF के दोरा जारी किया जाते है अंतराश्टिय मुद्राकोश के दोरा यह जारी किया जाता है IMF की अस्थापना 1945 में की गई थी आगे बढ़ते हैं निम्ड मेंसे किस राज्य छेत्र में छित्रिये ग्रामिन बैंक करेरत नहीं है दो ऐसे राज्य है गोवा और सिक्किम जहाँ पे छेत्रिये ग्रामिन बैंक करेरत नहीं है छेत्रिये ग्रामिन बैंक यानि RRB रिजिनल रूरल बैंक के स्थापना 2 अक्टूवर 1975 को की गई थी या सिक्की में गोवा को छोड़ करके बाकिस सभी राज्यों में कारेरत है तो अप्शन अब देखिएगा कि अप्शन C बिलकुल सही है अगला प्रस्ट है कोश्चन नमे 45 है राजसभा के संदर में निम्ड में से कौन सा कथन सही है तो सही पूछा जा रहा है राजसभा के संदर में राजसभा एक अस्थाई सदन है जी है दोस्तों राजसभा एक अस्थाई सदन है इस उच्च सदन एवं विश्यसग्यों के सदन के रूप में भी जानते है प्रतेक दो वर्ष के पस्चाद इसके दो तिहाई सदस्यों के पस्चाद आवकास गरन करते हैं जी नहीं इसके एक तिहाई सदस्यों के पस्चाद आवकास गरन करते हैं और प्रतेक सदस्यों के कारिकाल छे वर्ष का होता है राज सभा के सदस्यों का चुनाव परत्यक शुरूब से होता है जी नहीं राज सभा के सदस्यों का चुनाव और परत्यक शुरूब से होता है इस परकार दो और तीन गलत है चौथा देखते हैं उपराश्पती को हटाने के लिए राजी सभा में ही परस्ताव लाए जाता है उपराश्पती राजी सभा का सभापती होता है इसलिए उपराश्पती को हटाने का प्रभाव राजी सभा में ही लाए जाता है तो इस परकार 1 और 4 सही है, 2 और 3 गलत है तो आप दिखिए option C बिल्कुल सही है Question number 46 है उपराश्पती के चुनाओं के निर्वाचक मंदल में सामिल होते है तो उपराश्पती के चुनाओं में निर्वाचक मंदल में सामिल कौन-कौन होते है संसद के दोनों सदस्यों के निर्वाचक सभी सदसे उपराश्पती के निर्वाचक में सामिल होते है तो इस परकार option D बिल्कुल सही है अगला प्रस्ट है question number 47 राश्पती पर महावयोग की परक्रिया समिधान के किस अनुछेद में वर्णित है राश्पती पर महावयोग की परक्रिया हमने USA से लिया है और यह भारतिय समिधान के अनुछेद 61 में वर्णित है राश्पती पर महावयोग की परक्रिया अनुछेद 61 और राश्पती के द्वारा चमादान अनुछेद 72 में वर्णित है आयो वर्ते हैं सुतंत भारत के पहले मंत्री मंधल में dr. राजर्द करसाद को खादेवं क्रिशी मंत्री वही जगजीवन राम बने था सरम मंधरी मौबमद रफी अहमद किदवाई ये बने था संचार मंत्री और स्यमा परसाद मुखरजी बने था उद्योगेवं आपूरती मंत्री तो स्यमा प्रसाद मुखर जी उद्योग आपूर्ती मंत्री, अहमद की दुआई संचार मंत्री, खादेवम क्रिशी मंत्री बने थे राजंदर प्रसाद, और जगजीवन बागो बने थे स्रम मंत्री अगला प्रस्ण है, समिधान सभा में प्रक्रिया नियम समिती के अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्तर राजंद प्रसाद समिधान सभा में तीन समितियों के अध्यक्ष थे वो तीन समितिया कुन-कुन थी, पहली थी प्रक्रिया नियम समिति, दूसरी थी तदर्थ जहंडा समिति और तीसरी थी संचालन समिति, संचालन समिति, प्रक्रिया नियम समिति और तदर्थ जहंडा समिति के अध्यक्ष के रूप में डॉक्टर राजन परसाद को चुना गय गया था और HC मुखर जी जो थे वो समिधान सभा के उपाध्यक्ष के रूप में चुने गया थे आगे बढ़ते हैं कोशन पचास राज सभा को निम में से ऐसे अन्य अधिकार प्राप्त है जहां लोग सभा को प्राप्त नहीं है तो दो कतन है अखिल भारतियों सिवाओं को स राजसुची के किसी विषय पर राष्ट्रिय महत्व का घुष्द करना और राजसुची के विषय पर कानून बनाना राजसभा क्यों सक्ति प्रदान करता है अनुचे 249 करता है यदि राजसुची में कोई विषय है उसे राष्ट्रिय महत्व को बता कर उस पर कानून बन अस्थापित करता है विधी का शाषन भारती समिधान में किस देश से लिया गया है तो विधी का शाषन जो है हमारे भारती समिधान में ब्रिटेन देश से लिया गया है वहीं विधी द्वारा अस्थापित परक्रिया हमने जापान से लिया है विधी द्वारा अस्थापित जो परक्रिया है वजापान से और विधी का सासन हमने लिया है ब्रिटेन से अमेरिका से कई प्रावधान जैसे राश्टपती प्रमहावयोग उपराश्टपती सर्वोचनेले ये सब हमने अमेरिका से लिया है जर्मनी से लिया है हमने आपात काल का प्रावधान आगे बढ़ USA से मौलिक अधिकार को लिया गया है जो की अनुछेद 12 से 35 के मद्य वर्णित है और भाग 3 में वर्णित है मौलिक अधिकार को भारतिय समिधान का मैगना कार्टा कहा जाता है प्रडम में यानि मूल समिधान में साथ मौलिक अधिकार भारतिय नारिकों को पड़ान किये गए थे और वर्तमान में यह 6 है एक जो संपत्तिक अधिकार है उसे 44. समिधान संसोधन 1978 के तहट मौलिक अधिकारों के सुची से हटा करके अनुचे 300 के ए में रख दिया गया है और यह अभी वर्तमान में कानूनी अधिकार के रूप में वर्णित है और अभी वर्तमान में मौलिक अधिकार 6 है वो कौन-कौन है सम्ता का अधिकार, सोतंता का अधिकार, सोशन की विरुद अधिकार, धार्मिक सोतंता का अधिकार, सस्कृति एवं सिक्षा का अधिकार, एवं सम्मधारिक उपचारो का अधिकार ये मौली का अधिकार है जो की भारतिय सम्मधार में अभी भी वढ़नीत है आगे बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 53 अनुशेद 114 जो संबंधित किस से है तो अनुशेद 114 का संबंध है वी नियोग विद्यक से लेखा अनुदान का संबंध है अनुशेद 116 से वित विद्यक का संबंध है अनुशेद 117 से तो वी नियोग विद्यक अनुशेद 114 आगे किया है तो भारत में दो ऐसे वेक्ति हुए है जिरों ने उप परधान मंत्री एवं परधान मंत्री दोनों ही रूपों में कारे किया है वो वेक्ति कौन है तो एक है मुरारजी देशाई और वही दूसरे है चोधरी प्रधानमंतिर के रूप में परिष्ट다면 demonstrating निवस्ट ह depicts आगे हमारे बंदल में एकुल आठ ग्रह है जिसमें से सबसे बड़े ग्रह वरिष्पती के सबसे बड़ा ग्रह का दाम है यहां गडिमेड पूरे ही सबसे बड़ा बड़ा है तो यають विरिश्मति का उप्ग्र है आगे बरते हैं कोशेर्ब 58 हुर्ख का सरवाधिक रबर उत्पादित कर्डे वाला देश कोल सा है तो सरवाधिक जो रबर उत्पादित कर्डे वाला देश है वह है थाइलेड ओपसर नुम सी मिलकुल सही है विश्व में सर्वाधी करने वाला देश है थाइलेड आगे बढ़ते हैं कोशन नबर 59 भारत का सर्वोज साथी कालीज स्वारे पुरसकार क्या है तो भारत में साथी कालीज छेतर में सबसे बड़े पुरसकार की बात करें तो वह है असोक चक्र असोक चक्र है साथी कालीज छेतर में सबसे बड़ा पुरसकार है वही वीरता के छेतर में सबसे बड़ा पुरसकार है वह है परविंग चक्र वीरता में सबसे बड़ा परविंग चक्र दूसरा में है भावीर चक्र और साथी कालीज में जो है वह है असोक चक्र आगे भरते हैं सुधी रवन कप का संबध किस से हैं तो सुधी रवन कप, नेहरू कप, उबेर कप, थोमस कप ये सभी जो कप है वो है मैडविंटन से तो सुधी रवन कप का संबध है मैडविंटन से आगे भरते हैं question number 61 सयुक्त राष्ट पर्यावरण कारेकरम UNEP का मुख्याला कहा है तो सयुक्त राष्ट पर्यावरण कारेकरम UNEP के अस्थापडा 1972 वे की गई थी और इसका मुख्याला केनिया की राधानी दैरोबी में है तो आप देखेगा कि कोई नहीं है इसमें से इस परकार option D कि बिल्कुल सही है कि UNEP का मुख्याल है केनिया के राधानी नहरोबी भी है जिसके अस्थापड़ा 1972 वे की गई थी question number 62 डिवन में से कौन सा देश संखाई सहयोग संगठन का सदस्य नहीं है तो SEO का सदस्य राष्ट के संख्या अगर देखे तो वह 8 है SEO के जो प्रणब में 6 देश थे शीर, कजाकिस्ताद, किर्गिस्ताद, दुरूस और तजाकिस्ताद वही 2001 में उजबेकिस्ताद इसका सदस्य बना 2016 में भारत और पाकिस्ताद इसका सदस्य बना इस पर कारवरतवार में टोटल 8 देश है और इसमें से कोज सदस्य राष्ट नहीं है तो इसमें सदस्य राष्ट जो है वह अफगानिस्ताद नहीं है तो option number D बिलकुल सही है आगे भरते हैं एक डिबल कितने बीट के बरावर होता है तो एक डिबल 4 बीट होते है computer memory की बापन के लिए इन इकाईयों का परतिकता दी जाती है कि एक डिबल कितने बीट के बरावर तो चार बीट के बरावर होता है और बीट वह जो binary number होता है वो होता है 0 और 1 ये binary number होते है चार बीट एक डिबल के बरावर होते है आठ बीट एक बाइट के बरावर होता है और 16 मीट एक सम्द के बरावर होता है और 224 बाइट जो होता है एक किलो बाइट के बरावर होता है विश्व आर्द भुवी दिवस किस तिथी को बनाया जाता है तो विश्व में आर्द भूवी की सुरक्षा के लिए प्रती वर्ष दो फर्वरी को विश्व आर्द भूवी दिवस बनाया जाता है आर्द भूवी को प्रित्वी की कीडरी कहकर सबोधित किया जाता है 2020 में दो फर्वडी को आर्थम हुवी दिवस बनाया गया था जिसका थिम था Wetland Ad Biodiversity Wetland Ad Biodiversity के थिम के साथ दो फर्वडी को 2020 में आर्थम हुवी दिवस बनाया गया Question number 65 है डिम लिखित में से कौज सा कथत सही नहीं है सारे 81 डिग्री पुर्वी देशांतर भारत का बाड़क समय रेखा है बिल्कुल सही है सारे मेराशे डिगी जो पुर्वी देशांतर है वो भारत का बाड़क समय रेखा है जो भारत के पाच राजयों से होकर गुजरता है और यह बाड़क समय रेखा ग्रिनवीच से साड़े छे घंटा बिन रही है कि और प्रते अगला प्राश्ट है कौन सा भारति राजे तीरफ से इसलिए सीमा से गेरा हुआ है तो बहरत पे तीज अठरव से इसलिए हुए राजे है यह है तिरफुरा और अरुणाचक्रदीश, दोस्तों यहां पे दौनों अप्टाम वह सराइब हुमें कि दियंके गार्टियोंके़ा है, प्जीअ neighbors तो इस सरकhान सब्सक्रदीश, तो तीन तरफ से द्राष्टछी सीवा से घिरा गए जोडता है तो सिंपोर्ड जो दर्रा है वह त्रिवेंदर्रम को मधुरे से जोडता है तबी लाडू को मधुरे यारी कड़ाटक से जोडता है और वहें पे मन्डरासिक और मुंबई को ठाल घार जोडता है मुंबई को पूरे से भोर घार जोडता है तो यहाँ पर पूछा जा रहा है सिनकोट दर्रा जो की तिरुवनद पूरम को मदुरे से जोडता है आगे पढ़ते हैं दिल्की़ित में से कौन साघ़ता सही है नो कावेरी प्राधिप्य भारत की सबसे ल ONBi नदी है और गौदावरी नदी जिसकी लंबाए । कवेरी नदी पर करडाटक में इस्तित है इस पर कार ओप्सन जो के वल दोससही है तुग्भद्रा निम्न में से किसकी साहक नदी है तुग्भद्रा जो है वह कृष्णा की साहक नदी है तुग्भद्रा मूसी पंच गंगा दूद गंगा यह सभी ही कृष्णा की साहक नदी है गुदावली की साहक नदी की बात करें तो प्राण हीता पेन गंगा बेन गंग का इंद्रावती यह इसकी साहक नदी है कामेरी का महा नदी है और महा नदी का जो साहक नदी है वह है तेल नदी आगे बड़ते हैं पंपा सरोवर जील कहां है पंपा सरोवर जील है वह करनाटक में इस्तित है पंपा सरोवर जील करनाटक में इस्तित है आगे बड़ते हैं को तो सबसे अधिक मुख भाग पर जलोड मिटी पाई जाती है वह बिलकुल सही है भारत के 43% चेदर फ़ड और लगभग 15,00,000,000 km2 चेदर फड जलोड मिटी पाई जाती है जलोड मिटी सबसे उरवर मिटी है उपजाव मिटी है इसमें पोटास की मात्रा अधिक होती है जबक कार ऑप्संस दी बिलकुल सही है आगे बरते हैं सेचालम सोरी सेशाल चलम पहाडिया जो कि भारत का जैम बंडल आरक्षी छेतर है वकिस राजव इस्तित है तो सेशाल चलम पहाडिया एक जैम बंडल आरक्षी छेतर है यह भारत के आदर परदेश राज़ में इस्तित है Champion number B, बिल्कुल सही है आगे बरते है Question number 73 73 है कि Almaty Banh की परियोजना किस नदी पर है Almaty Banh जो परियोजना है वो क्रिश्च्चा नदी पर है जो कि कर्नाटक में इस्तित है Almaty Banh करिश्ना नदी पर कर्नाटक में इस्तित है आगे बरते हैं निम्ब में से कौन सा एक खरीफ फसल नहीं है खरीफ फसल उन फसलों को बोला जाता है जिनकी बुगाई जो जून से जुलाई में की जाती है और उन्हें सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है खरीफ फसल के उधारन वे रूपे देखिएगा तो धान, सोयबीन, अरहर, तील, मूं, उरत, जौर, रागी, बाजरा ये सब खरीफ फसल के उधारन है तो यहाँ पर पूछा जा रहा है खरीफ नहीं है तो तबाकू, जौर, बाजरा ये खरीफ है जो जो है एक रवी फसल है रवी फसल ठंडे के दिड़ों में होता है जैसे गेहू है, चड़ा है, ये सब रवी फसल के उधारन है आगे बढ़ते हैं, काली करांती निम्न में किसके उत्पादन से समद्द है तो काली करांती का समद्द, दोस्तों, पेट्रोलियम से है कोईला से नहीं है, बलकि पेट्रोलियम उत्पादन से है काली करांती पेट्रोलियम, उर्वरक से जो समद्द है वो है भूरी करांती उर्वरक से है भूरी और पेट्रोलियम से है काली अगे बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 76 भारत में चांदी का सरवाधिक उत्पादन करने वाला राजिक कोन है तो चांदी का सरवाधिक उत्पादन भारत के राजस्तान में होता है तो आप्शन नमबर भी बिल्कुल सही है चांदी उत्पादन में राजस्तान सबसे अगरणी है कोस्टेन नमवर 77, 2011 की जनगन्दा के अनुसार किस राज की दस्किये जन संख्या विर्धीदर सरवादिक है 2011 में दस्किये विर्धीदर यरी दस साल में किस राज की जनसंख्या विर्धी कीया है तो वह है मेंग्跟我 27 BR. जो जन संक्यार व्रदिती दर्च कीए वह है.. 27.9% 27.9% के साथ मेगाल जाले कर दर्क में सबसे अगरनी है वही दूसरे नंबर पर है उुनाच्र-प्रदेश और तीसरे नंबर पर है विहार विहार में जो जन संक्यार व्रदिती दर है वह है जो दस की यह है वो है 25.42 परतिसत आगे भरते हैं लिम्फू जन जाती किस राज़ में निवास करती है लिम्फू जन जाती है जो कि भारत के सिक्किम राज़ में निवास करती है लिम्फू जन जाती सिक्किम राज़ में निवास करती है इसके अतरिक भूटिया लेपचा तम यह भी सिक्यम की जंजातिया है आगे बढ़ते हैं अगला प्राशन है कोश्चन नमर 79 प्रजेक्ट एलिफेंट किस वर्स शुरू किया गया था तो हाथियों की सुरक्षा को बढ़ाने के लिए वर्स 1992 में प्रजेक्ट एलिफेंट की सुरूत की गयी थी वही टाइगर जो प करते हैं मिलान करना है एक तरफ जो सुची दी गई है उस यंद्र का नाम दिया गया है और दूसरी तरफ जिस यंद्र से वह मापा जाता है उसका नाम दिया गया है पायरो मीटर है जो उच्छ ताप मापी यंद्र है उच्छ ताप मान को मापने के लिए पायरो मीटर का प मीटर का परीओ किया जाता है तो पायरो думаю उचताप के लिए कर तो IM姐 के लिए लक्समेटरOh प्रकास केतीवता को अपने के लिए और हाइगो मीटर का परयोग सपेख्ष आध्यता कम आपने के लिए कियाए दाधा है आप देखिएगा कि opis ein Krid बिल्कुल सही है अगे भरते हैं कोशन नबर 81 एसाई इंटरनेशनल सिस्टम अफ यूनिट को अंतराष्टी प्रणाली के रूप में किस वर्स अपनाए गया इसाई यूनिट जो विश्व में अंतराष्टी प्रणाली के रूप में विख्यात है इसे 1960 से अपनाए गया है त किसी पदार्थ की उसमा की वह मात्रा जो उस पदार्थ के एकांग द्रवमांड में एकांग ताप वर्धी उत्पन करता है कहलाता है तो पदार्थ की वह मात्रा जो पदार्थ के एकांग द्रवमांड एकांग ताप में वर्धी उत्पन करता है उसे हम विशिष्ट उसमा जानते हैं सिसका इससाई बात रख होता है जूल केजी इडवर्स पर केलवीड इडवर्स ऐसे जूल केजी इडवर्स और केलवीड इड़्स ये होता है उसकी विशिश्ट उसवागा 10 वात रख अगला प्रस्ट है निम्ड में से कौन सा स्रिंखला डूइतियक रंगों का है तो प्रात्वी रंग का बार दिवा जानते होंगे कि लाल हरा और नीला ये है प्रात्वीक रंग लेकिन डूइतियक रंग है पीला, मेजेंडा और पिकॉक नीला जो इन तीनों रंगों के मिलाने से बनता है लाल, हरा और नीला को मिलाने से अबिविन रंग बनते है यदि लाल और हरा को मिलाए जाता है तो बनता है पीला लाल और नीला को मिलाते है तो बनता है मेजेंडा और नीला और हरा को मिलाते है तो बनता है पीकोक नीला तो इस परकार दूटियक रगों का जो स्रिकला है वह है पीला, मेजेंडा और पीकोक नीला तो आप्सन B बिल्कुल सही है अगर बढ़ते हैं निम्न बेसे कोई थोड किरन का गुन रही है तो कैथोड किरन अधस से है बिलकुल सही है यह फोटोग्राफिक प्लेट को प्रभाविक करता है यह भी सही है इसकी विधन चंता उच होती है यह गलत है दोस्तों इसकी विधन चंता टिम्न होती है और इसका हवे एक परकास केवेका एक मटा दस गुना होता है यह सही है तो कैथोड किरनों उच उर्जा वाले किरन है जिसे विशक्रजन नलिक्या में गैसों का परयोग करके पैदा किया जाता है और इसके कई गुण है जिसमें से या जैसे कि ये सीधी रेखा में गवन करती है या कुरन पूंच विदूत और चुम्बक्ये में भी छोपित होती है या गैसों को आयनी कृत कर देता है एवन धातू पर उसमी ये प्रभाव दिखलाती है ये सब इसके गुण है इसकी विदर चम्ता उच होती है या इसका गुण नहीं है इसकी विदर चम्ता दिब्ड होती है या इसका गुण है आगे बढ़ते हैं प्रकास सल्सलेशन एवन स्वासन किस परकार के परिवर्तन है तो प्रकास सल्सलेशन और स्वासन की प्रक्रिया दोनों ही रसाइनिक परिवर्तन के उधारण है प्रकास सल्सलेशन में कारवन डायोकसाइड और जल दोनों ही बिलकर बनाते हैं ग्लुकोज प्लस अजल और ऑक्सीजन तो इस परकार आप दिखिएगा कि रहसाइनिक परिवर्तर के उधारण है प्रकास इसलेशन एवब स्वसद क्वेशन नबर 86 दिम्ड में से कौन सा क्वांटम संख्यक कक्षक की आकृति को परदर्शित करती है तो चुम्ड की क्वांटम संख्यक जो है वह कक्षक की आकृति को परदर्शित करता है आगे बढ़ते हैं कोशन नबर 87 दिम्ड में से कौन सावी कल्प बंधनों की क्रिया सीलता को बढ़ते करम पे दरसाता है तो बंदनों की जो क्रिया सेलता है वह सबसे कम होता है एकल में फिर होता है दूतियक में और फिर होता है तृतियक में तो इस परकार ओप्सन C बिल्कुल सही है कि बंदनों की जो क्रिया सेलता है और बंदन क्या उर्जा ये दोनों ही क्रिया सेलता और उर्जा दोनों का जो क अप्टेकबंद की लबाई सबसेच हम होती है बार si, कउशन नमर 88 है गंधातु किसका किसका मिस्तरं होता है तो गंधातु जो मिस्तरण होता है वह ताबा जस्ता और टीन इन तीनों को मिलाने से गंधातू बनता है टो अप्सन नमर ए देखिए ता होता है जिंक और यदि कॉपर डिकेल और जिंक इसको बिला दिया जाए तो वो बनता है जनवर सोरी जर्मन सिल्वर कोशन नमर 89 है टिम्ड में से किस अग में आवसकता से अधिक सरक्रा या कार्बोहाइड्रेट गलाइकोजन के रूप में संचित रहते हैं तो बानव सरीड क सबसे बड़ी ग्रत्ति है अगला प्रश्ण है क्रेप्स चक्र में गुलकोज एक अनु में कितने एटीप के अनुओं के निर्मान होता है तो क्रेप्स चक्र की जो अबधारना है वह 1937 विश्वी में बिटिस वेग्यानिक हिंस क्रेप ने दिया था गलाइको लाइको प्रान दो एटीपी अनुओं का लाब हो जाता है अता गुलकोज के एक अनु में ऑक्सिजन से दो प्लस चतिस अर्थात अर्थात अर्थिस एटीपी का निर्मान होता है आए बड़ते है नाइंटीवन यूगमको का निर्मान व्रिशक एबम अंदासय की जन्न कोशिकाओ में किस कोशिका में विवाजन द्वारा होता है तो अर्थ शुतरी विवाजन के द्वारा यूगमको का निर्मान व्रिशन अन्दासय की जन्न कोशिकाओं में होता है ऑप्सण भी बिल्कुल सही है आगे बढ़ते है कोस्ट नमर नाइंटीटू 92 है मानम्र का समयन रख्तदाव कितना होता है 120-80 mm यह पारे में 120 प्यक्सिम और 80 मिमम इसके बीच वे होता है यह बहुते हैं निम्न में से कौन उत्तदाई पदार्थ है जो जैविक सिस्टम में रसानिक परकडिया को तेज करता है तो जैविक सिस्टम में रसानिक परक्रिया को तेज करने के लिए इंजाइम का प्रयोग किया जाता है तो इंजाइम जो है वो उतरदाई होता है जैविक सिस्टम में रसानिक क्रिया को तेज करने में 94 निम्न में से किस और नाम से लाल रख करनिकाओ को जाना जाता है इरिथ्रोसाइट्स के नाम से जाना जाता है लालत कनकाओं को वहीं लिकोसाइट के नाम से जाना जाता है WBC को और थ्रॉम्बोसाइट के नाम से जाना जाता है प्लेटलेट्स को तो थ्रॉम्बोसाइट के नाम से प्लेटलेट्स को लिकोसाइट के नाम से WC को WBC को और E3-SWIET के नाम से RBC को यानि की Red Blood Cell को जला जाता है Question number 95 है निम्ड में से कौन सा रोग 4D Syndrome कहा जाता है किस रोग को 4D Syndrome के नाम से जला जाता है तो पिलागरा को जो बिटामिन B3 की कमी से होता है उसे 4D Syndrome रोग कहा जाता है विटामिन B3 का जो नाम है वो है नियासीन अगे बढ़ते हैं मगरमक्स में हिर्दे होते हैं कितने कक्षिये तो मगरमक्स में जो हिर्दे होते हैं वो 4 कक्षिये होते है तो option C मिलकुल सही है Question number 97 देखते है मनुष्य में कितनी जोड़ी लार गन्तिया पाई जाती है तो मनुष्य में तीन जोड़ी लार गन्तिया पाई जाती है तीन जोड़ी लार गन्तिया अगला प्रस्ना है नेफरीडिया कि संग के जीवो का उत्सरजियंग है तो नेफरीडिया जो है वह एनलीडया ग्रूप के जीवों का उच्सरजीयंग दिफलीडिया काल आता है अगे बरते हैं इस्ट में किस परकार का औरल yang एक जरन पाया जाता है इस्ट में मुकुलन नामक all yang जरन पाया जाता है जिसे बडिंग का आ जाता है निम्र में से कौन सा हर्मोन रक्षाप को प्रवाइद करता है अधे वरिक गरंती में यनि करने वाला इंडेनल जो गरंती है हर्मों है वह रक्षाप को प्रवाइद करता है इस परकार हमारे हुए table है हुए अगले टेस्ट में दोस्तों इरुटीरिया के साथ जुरे रहने के लिए और इतना सपोर्ट करने के लिए आप सभी के दोस्तों का धने भाज आपने दोस्तों के साथ इस पीडियेव को सेर करें इस वीडियो को सेर करें ताकि वो भी इस टेसरीज का लाव उठा सकें